नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षाप्रवाह में। तो मैं करुणा आज आप लोगों के लिए इस वीडियो में लेकर आई हूँ आपका क्लास ट्वेल्थ का history सब्जेक्ट का Model test paper कह लीजिए या फिर Practice paper कह लीजिए, जो कि अपलोड किया गया है डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन के द्वारा। तो बेटा यही आपका सेकेंड टर्म का एग्जाम पेपर का पैटर्न भी है, तो इसी के अकॉर्डिंग सेम इसी पैटर्न पे क्वेश्चंस भी आएंगे। तो ध्यान से आप सभी को इस वीडियो को देखना है। सबसे पहले तो आप सबको पता है कि ये मैक्सिमम 40 मार्क्स का एग्जाम आपका आने वाला है। 2 घंटे का समय आपको दिया रहेगा ये पेपर करने के लिए और 4 सेक्शंस में आपका ये पेपर डिवाइडेड है, जो कि है खंड का, खा, गा और घा। सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। 1 से 4 तक जो लघु उत्तरीय प्रश्न है वो आपको 3 अंक में दिए गए हैं और आपको इनका आंसर 80 शब्दों में देना है। खंड खा में बेटा आपके 5 से 7 तक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न दिए गए हैं। ये 6 अंकों का एक प्रश्न है और इसके आंसर आपको 150 से 200 शब्दों में देने हैं। खंड गा में 8 और 9 जो प्रश्न है वो केस पर आधारित आपका प्रश्न है, 4 नंबर का ये प्रश्न है। और खंड घा में आपका एक प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 10 जो कि मानचित्र पर आधारित है और ये 2 नंबर में आपसे पूछा जाएगा। प्रश्न पत्र में कोई भी बाह्य विकल्प यहाँ पर आपको नहीं दिया गया है। जिन प्रश्नों में आंतरिक विकल्प दिए गए हैं उनमें दिए गए विकल्पों में से किसी भी एक विकल्प का उत्तर आपको देना है, दूसरे विकल्प का आपको उत्तर नहीं देना। इसके अतिरिक्त खंडों और प्रश्नों के साथ जहां आवश्यकता समझी गई है वहां अलग से दिशा निर्देश आपको दिए गए हैं। तो बेटा यहाँ पर आपसे पूछा गया है सेक्शन ए में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, संविधान सभा के सामने प्रस्तुत उद्देश्य प्रस्ताव में किन आदर्शों पर जोर दिया गया था। कोई भी 3 इसके अंदर आपको लिख देना है। तो बेटा यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत बस ये है कि हमारे जो क्वेश्चंस हैं और जो आंसर्स हैं वो अलग-अलग हैं। तो ये है इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर कि उद्देश्य प्रस्ताव में आज़ाद भारत के मूल आदर्शों की रूपरेखा पेश की गई थी। सबसे पहला पॉइंट हमको कोई भी 3 लिखने हैं, यहाँ पर 6 पॉइंट दिए गए हैं, 6 में से कोई भी 3 जो आपको याद हो जाएं आप लिख सकते हैं। सेकंड, उद्देश्य प्रस्ताव के माध्यम से उस फ्रेमवर्क को प्रस्तुत किया गया जिसके अनुसार संविधान निर्माण के कार्य को आगे बढ़ाया गया।
थर्ड है बेटा, प्रस्ताव में यह सुनिश्चित किया गया कि समस्त भारत के लोगों के लिए सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक प्रतिष्ठा, अवसर और न्याय की समानता प्राप्त होगी। पॉइंट फोर, अभिव्यक्ति, उपासना, व्यवसाय आदि की मौलिक स्वतंत्रता भी होगी। पॉइंट फाइव, अल्पसंख्यक एवं पिछड़े वर्ग के तथा जनजातियों के लिए रक्षात्मक प्रावधान होगा। इसके अलावा भी अगर कोई बिंदु है तो वो इधर ऐड किया जा सकता है। तो आपको इनमें से कोई भी तीन पॉइंट याद रख लेने हैं जिसका जवाब आप दे सकते हो। बेटा आपसे सेकंड प्रश्न जो पूछा गया है वो है साहूकारों, जमींदारों, औपनिवेशिक राज्य के विरुद्ध संथाल विद्रोह के तीन कारण आपको बताने हैं। संथाल विद्रोह के तीन कारण बताने हैं जो किसके खिलाफ किया गया था, साहूकारों के, जमींदारों के और औपनिवेशिक शासन के। तो बेटा इसमें हम लिख सकते हैं कि ब्रिटिश सरकार संथालों की कृषि भूमि पर भारी भू राजस्व लगा रही थी। साहूकार ऊंची दर पर ब्याज वसूल रहे थे। दिकुओं के द्वारा संथालों की जो जमीन है उस पर कब्जा किया जा रहा था। जमींदारों, साहूकारों व ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा दामिन अकोह इलाके पर अतिक्रमण किया जा रहा था। इसके अतिरिक्त संथाल विद्रोह 1855 से 1856 तक साहूकारों, सरकारों और जमींदारों के खिलाफ भागलपुर से लेकर राजमहल की पहाड़ियों तक चला गया। बेटा इसमें से कोई भी तीन पॉइंट जो आपको सही लगे आप लिख सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको एक सेकंड क्वेश्चन में आपको यहाँ ऑप्शन दिया गया है, अगर आपको संथाल विद्रोह के बारे में नहीं लिखना तो आप इस्तमरारी बंदोबस्त लागू होने के बाद जमींदार अपनी राजस्व मांग को अदा करने में बराबर कोताही करते रहे, बराबर कोताही करते रहे और राजस्व को बचा बकाया रकम बढ़ती गई। उक्त कथन की आलोचनात्मक समीक्षा यहाँ पर आपको करनी है। अगर आपको ऊपर वाला प्रश्न नहीं आता है तो नीचे चॉइस वाला प्रश्न आप कर सकते हैं। तो क्या लिखेंगे इसमें, पहला तो राजस्व की बहुत ऊंची मांग थी। सेकंड, उपज की नीची कीमतें जिससे कर चुकाना मुश्किल हो जा रहा था, मतलब कि जो खेती होती थी उसको जब बेचते थे तो वो सस्ता बिकता था सामान। तीसरा, असमान राजस्व, मतलब जो कर चाहिए होता था उसका कुछ दर ही निर्धारित नहीं थी। चौथा, सूर्यास्त विधि। पांचवा, जमींदार की सीमित शक्ति। छठा, जमींदार की सैनिक टुकड़ियाँ। सातवां, रैयतों से जमींदारों द्वारा कर की वसूली में समक्ष समस्या। इसके अलावा इस तरह के कुछ पॉइंट्स और आप यहाँ पर लिख सकते हैं, लेकिन आपसे सिर्फ तीन पूछे गए हैं तो आपको तीन ही लिखना है।
बेटा आप देख लेते हैं आपसे क्वेश्चन नंबर तीन में क्या पहुंचा पूछा गया है। तो मुगल साम्राज्य के अंतर्गत अठारह सौ सत्तावन में विद्रोहियों द्वारा की जा रही घोषणाओं में भारतीय समाज के सभी तबकों में एकता और सह अस्तित्व का आह्वान किया जाता था। एकता के लिए उनके द्वारा अपनाए गए किन्हीं तीन तरीकों की यहाँ पर व्याख्या करनी है। तो इसमें हम लिख सकते हैं बेटा, नंबर एक, घोषणाओं द्वारा सभी लोगों को बिना जाति और धर्म का भेद किए विद्रोह का आह्वान किया जाता था। सेकंड है, मुस्लिम राजकुमारों या नवाबों की ओर से की गई घोषणाओं में हिंदुओं की भावनाओं का विशेष ख्याल रखा जाता था। तीसरा, इस विद्रोह को ऐसे युद्ध के रूप में प्रस्तुत किया गया जिसमें हिंदुओं और मुसलमानों दोनों का समान लाभ और समान हानि होनी थी। पॉइंट फोर, इश्तहारों में अंग्रेजों से पहले के अतीत की ओर ध्यान आकर्षित किया जाता था, जैसे मुगल साम्राज्य के अंतर्गत धार्मिक सहनशीलता की नीति के कारण सभी समुदाय में सह अस्तित्व की भावना की भी प्रशंसा की जाती थी। पॉइंट नंबर फाइव, बहादुर शाह के नाम से जारी की गई घोषणाओं में मोहम्मद और महावीर दोनों की दुहाई देते जनता से इस लड़ाई में सम्मिलित होने का आह्वान किया गया। तो बेटा इसके अलावा भी अगर कोई पॉइंट होता है तो वो इस क्वेश्चन में माना जाएगा, लेकिन आपको आंसर देना है सिर्फ तीन पॉइंट्स में। देख लेते हैं बेटा आपका question number four. Question number four में बेटा आपसे पूछा गया है, चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद में की गई गांधी जी की पहल ने किस प्रकार उन्हें एक ऐसे राष्ट्रवादी के रूप में उभारा जिनमें गरीबी के लिए गहरी सहानुभूति थी। किसके लिए? गरीबी और गरीबों के लिए। देख लेते हैं इसका आंसर। बेटा ये तीन नंबर में पूछा गया प्रश्न है और इसके अंदर हम लिख सकते हैं कि चंपारण में किसानों के लिए काश्तकारी की सुरक्षा और अपनी पसंद की फसल उपजाने की आज़ादी दिलाने के लिए गांधी जी ने सहयोग किया। सेकंड है बेटा, खेड़ा में फसल चौपट हो जाने पर राज्य के किसानों का लगान माफ करने की मांग भी गांधी जी ने की, जो दिखाता है कि वो गरीबों के साथ थे। पॉइंट नंबर तीन में हम लिख सकते हैं कि अहमदाबाद में कपड़े की मिलों पर काम करने के लिए काम करने की बेहतर स्थितियों की मांग भी गांधी जी के द्वारा की गई। इसके अतिरिक्त चंपारण, खेड़ा, अहमदाबाद में इन पहलों से गांधी जी ने ऐसे राष्ट्रवादी गांधी जी खुद एक ऐसे राष्ट्रवादी व्यक्ति के रूप में उभरे जिसकी गरीबों के प्रति गहरी सहानुभूति थी। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे काम यहाँ पर लिखे जा सकते हैं, लेकिन तीन नंबर का प्रश्न है तो आपको कोई तीन बिंदुओं में ही इसका आंसर देना है। देख लेते हैं आपका नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो बेटा खंड खा अब शुरू हो रहा है और खंड खा में पूछा गया पहला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में चित्रों से क्या पता चलता है? इतिहासकार इन चित्रों का विश्लेषण किस प्रकार करते हैं? तो देखते हैं आंसर। पॉइंट वन में हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि अंग्रेजों और भारतीयों द्वारा विद्रोह की कई तस्वीरें, यानी कि पेंसिल से बने हुए स्केच, स्किन चित्र जो बने, पोस्टर कार्टून आदि जो बने, इनसे विद्रोह की निम्नलिखित छवियों का ज्ञान होता है। चित्रों में ब्रिटिश रक्षकों का अभिनंदन या अंग्रेज नायकों का गुणगान किया गया है। इसके अतिरिक्त टॉमस जोन्स बाकर द्वारा बनाया गया जो चित्र है द रिलीफ ऑफ लखनऊ में कैंपबेल के आगमन पर जश्न मनाने का दृश्य चित्रित किया गया है, जो दिखाता है कि ब्रिटिश सत्ता और नियंत्रण स्थापित हो चुका था। पॉइंट फोर यानी कुछ चित्रों में विद्रोह के दौरान अंग्रेजों की दुर्दशा को दिखाया गया है, जैसे जोसेफ नोएल पेटन ने इन मेमोरियल चित्र में विद्रोहियों की हिंसा व बर्बरता का प्रदर्शन किया है। इसके अतिरिक्त कुछ चित्र जैसे मिस व्हीलर का विद्रोहियों का सामना करते हुए चित्र, जिसमें धरती पर बाइबल पड़ा है, अंग्रेज औरतों के संघर्ष का चित्रण है, जो कि धर्म की रक्षा का संघर्ष साबित करता है। पॉइंट फाइव, इन चित्रों में अंग्रेजों द्वारा विद्रोहियों से प्रतिशोध की भावना और उनके सबक सिखाने की भावना पनपती है, जैसे एक हाथ में तलवार और दूसरे हाथ में ढाल लिए हुए महिला का आक्रामक रूप चित्र में पेशावर में विद्रोहियों को मृत्युदंड तोप से उड़ाते हुए प्रदर्शित किया गया है। पॉइंट सिक्स, विद्रोहियों को निर्मम तरीके से मौत के घाट उतारना या खुलेआम फांसी पर लटकाना जैसे चित्र लोगों में दहशत या डर फैलाने के लिए पत्र पत्रिकाओं के द्वारा विभिन्न स्थानों पर भेजे गए। पॉइंट नंबर सेवन, कर्णिगम को एक भव्य नेक व्रत के रूप में दर्शाकर उनका मजाक उड़ाया गया। इससे तात्पर्य है कि प्रतिशोध की आग में दया का कोई स्थान नहीं था और विद्रोहियों से सख्ती का व्यवहार करना पड़ा या करना चाहिए। नेक्स्ट है, राष्ट्रवादी दृश्य कल्पना विद्रोह को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के रूप में भी दिखाया गया, जैसे रानी लक्ष्मीबाई विदेशी शासन के विरोध का प्रतीक थीं। पॉइंट नंबर नाइन में हम लिख सकते हैं, ये तस्वीरें अपने समय की भावनाओं को, एहसासों को और संवेदनाओं को प्रतिबिंबित कर रही हैं। देख लेते हैं बेटा आपका नेक्स्ट क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पर, गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का स्वरूप एक जन आंदोलन में बदल दिया। उदाहरण के साथ आपको इसकी विवेचना करनी है और बेटा इस क्वेश्चन में आपको चॉइस भी दी गई है, या तो आप ऊपर वाला बताइए या नीचे वाला। नीचे प्रश्न में आपसे पूछा गया है, दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के महत्व को स्पष्ट कीजिए। 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने के लिए गांधी जी द्वारा दिए गए निर्देशों का उल्लेख यहाँ पर आपको करना है। तो देखते हैं सॉल्यूशन आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का। क्वेश्चन नंबर सिक्स में पहला प्रश्न का आंसर है, गांधी जी की भाषा और सादगी उन्हें जनता से जुड़ने में मदद करती थी क्योंकि उनका रहन सहन, खान पान बिल्कुल सादा था, आम आदमियों के जैसा था। सेकंड, पोशाक और जीवन शैली में आम लोगों के साथ सहानुभूति और पहचान गांधी जी ने बनाई थी। पॉइंट नंबर तीन, गांधी जी ने तीन जन आंदोलन करे थे जिसमें व्यापक रूप से लगभग सभी वर्गों ने अपनी भागीदारी दी थी। चौथा, उनके आह्वान पर छात्रों ने सरकार द्वारा संचालित स्कूल और कॉलेज भी जाना बंद कर दिया था। पॉइंट फाइव, वकीलों ने अदालतों में जाने से इनकार कर दिया। मजदूर वर्ग ने शहरों में शहरों में हड़ताल कर दी। यहाँ तक कि महिलाएं भी शराब की दुकानों के बाहर धरना देने लगीं। इसके अतिरिक्त जनजातियों ने वन कानूनों का भी उल्लंघन कर दिया। पॉइंट सिक्स, हिंदू मुस्लिम एकता पर जोर दिया गया। हिंदुओं और मुसलमानों ने खिलाफत और असहयोग आंदोलन में बढ़ चढ़कर भाग लिया। पॉइंट नंबर सेवन, उन्होंने स्वशासन की अवधारणा को भी बढ़ावा दिया। सत्याग्रह को लोकप्रिय बनाने जैसा महत्वपूर्ण काम भी गांधी जी ने किया। उन्होंने अहिंसा को लोकप्रिय बनाया। उन्होंने स्वदेशी और बहिष्कार पर जोर दिया। स्वदेशी और बहिष्कार ने आम लोगों का ध्यान आकर्षित किया। उन्होंने चरखे के माध्यम से विकेंद्रीकरण पर जोर दिया। अस्पृश्यता के खिलाफ उन्होंने आवाज़ उठाई। चरखे के प्रतीक के माध्यम में स्वदेशी उद्योगों का पुनर्गठन किया। महिलाओं की स्थिति में सुधार लाने का प्रयास किया। उन्होंने देश के विभिन्न हिस्सों में कांग्रेस की नई शाखाएं स्थापित करी और रजवाड़ों में प्रजामंडल की संख्या श्रृंखलाओं को स्थापित किया। उन्होंने कांग्रेस का भी एक तरह से पुनर्गठन किया। इसके अतिरिक्त अतिरिक्त प्रतिभाशाली भारतीयों को एक समूह ने स्वयं के गांधी जी से जोड़ा। महादेव देसाई, वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, सी राजगोपालाचारी, वे सभी विभिन्न क्षेत्र और धार्मिक परंपराओं से आते थे। बेटा इसी में आपका जो अथवा वाला प्रश्न है उसका आंसर देख लेते हैं।
दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस का वार्षिक अधिवेशन लाहौर में हुआ। जवाहरलाल नेहरू ने इस अधिवेशन का अध्यक्ष उनको बनाया गया, जो युवा पीढ़ी के नेतृत्व के प्रतीक भी उन दिनों जवाहरलाल नेहरू माने जाते थे। अधिवेशन में पूर्ण स्वराज्य की मांग की गई। 26 जनवरी 1930 को विभिन्न स्थानों पर राष्ट्रीय ध्वज फहराकर और देशभक्ति के गीत गाकर स्वतंत्रता दिवस मनाया गया। गांधी जी के अनुसार स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा सभी गांवों, सभी शहरों तथा पूरे देश में एक ही समय संगोष्ठियों के द्वारा की गई। इसके अलावा समारोह की शुरुआत में राष्ट्रीय ध्वज को फहराया जाए और देशभक्ति गीत गाए जाएं, ये भी पहले से निर्धारित था। इसके अतिरिक्त दिन में रचनात्मक कार्य जैसे सूत की कताई, अछूतों की सेवा, हिंदू मुस्लिम पुनर्मिलन आदि कार्य किए जाएं उस दिन। इसके अलावा लोगों को यह भी प्रतिज्ञा लेनी चाहिए कि भारतीय लोगों को स्वतंत्रता का अधिकार है और कोई भी सरकार इन अधिकारों से उन्हें वंचित नहीं रख सकती। अगर कोई सरकार इसका दमन करती है तो जनता को इस अधिकार को बदलने का या इस अधिकार को सदा के लिए समाप्त करने का अधिकार भी है। बेटा ये था सॉल्यूशन आपके क्वेश्चन नंबर सिक्स का। एक बार आपका क्वेश्चन नंबर सेवन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन में बच्चे आप लोगों से पूछा गया है, मुगल शासकों की शक्ति सीधे ईश्वर से मिलती थी। देवीय प्रकाश के सिद्धांत को स्पष्ट करते हुए इस कथन का युक्तिपूर्ण आंसर दीजिए। सेकंड है आपका, राज्य पद के आदर्शों और राज दरबारी रीति रिवाजों पर प्रकाश डालते हुए मुगल दरबार और प्रशासन की वर्तमान भारतीय शासन व्यवस्था से तुलना कीजिए। तो इस क्वेश्चन में भी आपको चॉइस दे रखी है, तो इसका आंसर देख लेते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर है, क्वेश्चन नंबर सेवन के फर्स्ट वाला पॉइंट का जो आंसर है वो है कि मुगलों का राजत्व सिद्धांत को किसने सबसे ऊंचा रखा, तो अबुल फजल ने रखा। अबुल फजल कौन था? अकबर के समय का दरबारी लेखक, जो कि अकबर के बाद जहांगीर काल में भी इन्होंने इतिहास को लिखा है, यानी कि ये मुगल काल के प्रबल इतिहासकारक थे। रानी अलकनुआ की कहानी को ये समझाने का प्रयास किया गया कि गर्भ में पल रही संतानों पर देवी प्रकाश का प्रभाव है। देवीय प्रकाश पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित होता है, ऐसा अबुल फजल ने लिखा है। मुगल राजत्व के अंतर्गत संतानें फर इजादी अर्थात ईश्वरीय प्रकाश को धारण करती हैं। इसके अलावा फर इजादी का सिद्धांत सर्वप्रथम सूफी संत शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी ने प्रस्तुत किया था। देवीय राजत्व के अनुसार मुगल बादशाह पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व करता है।
इतिवृत्तों के विवरणों से इन सभी चित्रों के साथ इन विचारों को इस प्रकार दिया गया कि देखने वाले के मन मस्तिष्क पर इसका स्थायी प्रभाव बना रहे। सत्रहवीं शताब्दी में बादशाहों को प्रभा मंडलों के साथ चित्रित किया जाने लगा और ये किसके दौर की विशेषता है? शाहजहां काल की। इसके अलावा भी और भी बिंदु आप इसके अंदर लिख सकते हैं। अथवा वाला प्रश्न अगर बेटा हम देखें तो अथवा वाले में यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट हम लिख सकते हैं, मुगल साम्राज्य के शासक स्वयं को एक विशाल और विजातीय जनता पर शासन के लिए नियुक्त मानते थे कि उनको तो ईश्वर ने नियुक्त किया है। सेकंड, असलियत में राजनीतिक परिस्थितियां इस भव्य दृष्टि को सीमाबद्ध कर देती थी, फिर भी इसी तरह से दृष्टि महत्वपूर्ण रहती थी। थर्ड में हम लिख सकते हैं कि मुगल बादशाहों द्वारा मुगलों व स्थानीय सरदारों के बीच राजनीतिक और मैत्री के जरिए विभिन्न क्षेत्रीय राज्यों को मिलाकर मुगल साम्राज्य की स्थापना की गई थी। पॉइंट फोर, बादशाह अकबर ने अपने साम्राज्य का विस्तार कर लिया था, कुछ युद्ध के जरिए और कुछ विवाह संबंध स्थापित करके। पॉइंट फाइव, उन्होंने इसे अपने समय का विशालतम, दृढ़तम या सबसे समृद्ध राज्य बनाकर इसको सुदृढ़ भी किया। इसके अलावा ईरान के सफावियों तथा तुरान मध्य एशिया के उज्बेकों की विस्तारवादी योजना पर लगाम भी लगाकर रखी गई। मुगल साम्राज्य में क्रिया और सत्ता लगभग पूरी तरह से एकमात्र बादशाह में निहित थी, यानी कि जो भी था वो सिर्फ और सर्वोपरि बादशाह ही था। शेष राज्य को बादशाह के आदेशों का अनुपालन करना होता था। मुगल राज्य का एक महत्वपूर्ण स्तंभ इसके अधिकारियों का दल होता था, जिसे इतिहासकार अभिजात वर्ग भी कहते थे। अभिजात वर्ग में भर्ती विभिन्न नवजातीय या धार्मिक समूहों से की जाती थी। आज भारत में गणतंत्र व्यवस्था देश के संविधान सभी नागरिकों को समान दर्जा देता है। धर्म, जाति, रंग, लिंग, क्षेत्र के आधार पर कोई भी किसी भी तरह का भेदभाव नहीं किया जाता। ठीक है बेटा, अब हम देखेंगे तो आपका क्वेश्चन नंबर एट जो कि है केस पर आधारित प्रश्न। बेटा ये दे रखी है आपको आपकी केस स्टडी, इसको ध्यान से पढ़ लेना है। नाम है बादशाहनामा का सफर। तो मुगलों के अधीन बहुमूल्य पांडुलिपियों की भेंट एक स्थापित राजनीतिक प्रथा थी। इसी का अनुकरण करते हुए अवध नवाब ने 1799 में जॉर्ज तृतीय को सचित्र बादशाहनामा भेंट किया और तभी से यह विंडसर कासल के अंग्रेजी शाही संग्रहों में सुरक्षित हो गया। उन्नीस सौ चौरानवे में हुए सर्वेक्षण संरक्षण कार्य में बंधी हुई पांडुलिपि को अलग-अलग करना आवश्यक हो गया। इसी वजह से चित्रों की प्रदर्शनी करना कम संभव हुआ। उन्नीस में पहली बार बादशाहनामा के चित्र नई दिल्ली, लंदन और वाशिंगटन में हुई प्रदर्शनियों में दिखाए गए। अब ये तो था आपका केस स्टडी। अब केस स्टडी पे आपका जो प्रश्न है उसमें पहला प्रश्न है कि पांडुलिपि क्या है। दूसरा, अवध के नवाब ने जॉर्ज तृतीय को पांडुलिपि क्यों भेंट करी। और तीसरा है बादशाहनामा के लेखक कौन है और यह किसके शासनकाल से संबंधित है। तो देख लेते हैं इनके आंसर्स। में क्वेश्चन नंबर नाइन में बेटा हम लिख सकते हैं कि महिलाओं के लिए न्याय की मांग बढ़ाई गई, बम्बई में इस पर आवाज़ उठाई थी हंसा मेहता ने। इसके बारे में थोड़ी डिटेलिंग करनी है जिससे कि वन मार्क्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा। इसके अलावा पुलिस और महिला के बीच वास्तविक सहयोग पारस्परिक आदर और समझ से ही संभव होता है। थर्ड है आपका संविधान सभा में महिलाओं के लिए सामाजिक न्याय, आर्थिक न्याय और राजनीतिक मांग न्याय की मांग रखी गई थी। इसको एक्सप्लेन करेंगे तो आपको टू मार्क्स मिलेंगे। बेटा अथवा में आपको यहाँ पर एक ना मैप दिया गया है, इस मैप में आपको दिखाना है चोरा चोरी की घटना और बनारस को। हाँ जी बेटा, तो ये था आपका Modeltest paper history का क्लास ट्वेल्थ के लिए। आशा करती हूँ आपको पूरा Modeltest paper बहुत अच्छे से समझ आया होगा, एग्ज़ाम का पैटर्न भी आपको पता चल गया होगा। वैसे तो अधिकतर बच्चों को पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता है उनको भी पता चल गया होगा। तो बेटा प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल भी सब्सक्राइब ज़रूर करें।